नमश्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है परिक्षित अकैडमी और आज के हमारे इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पटवारी परिक्षा रिव्यू के बारे में जो की 15 अप्रेल 2023 फर्स्ट शिफ्ट का है इस शिफ्ट में बशन आता है तो इसे लाइक और शेर जरूर करें तो चलिए विना टैम वेस्ट करें आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज की परिक्षा में आज की शिफ्ट में पूछे गए प्रमुख प्रश्णों के बारे में जो की मेमोरी बैस्ट होने वाले हैं तो आज भी शिफ वन मंतरी रहे हैं तो आईए हम कुछ ब्रमुख मंतरियों की बात कर लेते हैं हो सकता है नेकस्ट सेशन में पूछ लिया जाए तो बात करते हैं सीयम की सबको पता है शिफरा सिंग चोहान है तो वो कौन है तो वो सीयम है सामाने प्रसाशन, जन संपर्क, नर्मता, घाटी, विकास के और अन्य विभाग जो किसी और के पास नहीं इनके पास होते हैं दूसरे नमबर पर आते हैं नरोत्तम मिश्रा जो की होम मिनिस्टर है इसके अलावा जेल, संसदी कारिये, विधी और विधाई कारिये के मंत्री है फिर है गोपाल भारगो जो की P.W.D. यानि की लोक संसाधन, मच्वा, मुर और मृत्स-विकास मंत्री जगदिश देवड़ा जो है विध्तमंत्री है विध्त बजट पेश करते हैं इंका नाम हम परते हैं तो विध्तमंत्री वानिजकर, योजना, आर्थी, केम, सांखी की विभाग आएफ कुछ और मंत्रियों की बात करते ह तो बिसागू लाल सीहां तो यह है खाद्दिय और नागरिक आपुर्तिय और उपभोगता संद्रक्षन मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया कली बताया था यह है खेलेम युवा कल्यांट तक्निकी सिक्षा कोशल विकास रोजकार विभाग मंत्री भुपेंद्र सीहां तो यह है कसे कमल कसे किसान किसान कल्यान और क्रशिव भाग मंत्री और अगर प्रमुक मंत्रियों में एक और बात करें गोविन राजपूत की तो यह है राजजस्व या परिवहन जो है मंत्री तो यह थे प्रमुक मंध्यप्रदेश के मंत्री आप एक बार और मंत्रियों क वो पढ़ सकते हैं वैसे जो मेन मेन हैं वो ही पूछे जा रहे हैं तो आईए अगले questions की तरफ बढ़ते हैं यह जो प्रशन है यह repeat हुआ है पटवारी परीक्षा में यह पूछा गया था और हमने एक बार इसको बताया था इनकी रचना राम रक्ष बैनी पूरी जो है इनकी प्रमुक रचना कौन सी है तो यह option के ओपर काफी हद तक question निर्भर रहा था तो आईए इनके कुछ रचनाओं की बात करते हैं रजिया माटी की मूर्ती जंजीरे और दिवारे मील के पत्थर चिता के फूल गेहूं और गुलाब महरान प्रताप विध्यापती पदावली हो सकता है कि कूकि मात्र इतनी ही उन्होंने लिखी होगी एक विक्ति अपने जीवन काल में कई सारी रचनाइं लिखता है कई सारी हो सकती है सबकी नहीं होती है मुख्यर रूह हमको याद रखनी है तो काफी हत्ता हुगा कि कौन सा रचना पूछी गईती अगले Uhh के तरफ ठीके मध्यकाल जो हमारा modern medieval history है उससे questions पूछ रहे हैं कल परसु 13 तारीकी shift में भी पूछा था अढ़ाई दिन के जोपड़े के बारे में और आज पूछा है तारीके फिरोसाही पुस्तक के लेखा कौन है तो फिरोस जी होत दिन बरनी अगली प्रेशने के तरफ बढ़ते हैं next question पूछा गया था कि मध्यप्रदेश का पारंपरी खेल कौन सा है तो मलकम option में नहीं था तो मान सकते हम खोको ही रहा होगा और काफी हद तक ये व्यापम क्योंपर depend करता है क्यों क्या answer consider करता है ठीक है कौन कौन से इसमें जो है तो वीडियो लंबा हो जाएगा हाली में जारी global hunger index 2022 में भारत का इस्थान क्या रहा है तो भारत का इस्थान जो है 107 रहा है 121 देशों में से और जो पाकिस्तान है वह 99 नंबर पर है नेपाल जो है वह 81 नंबर पर है और जो बांगला देश है वह 84 नंबर पर है ठीक है तो यह प्राइशन अगर हमें एकदम सठीक मिलता या हम शौर रहते कि यही पूछा गया था तो इसका एंसर बतावाते लेकिन इस प्रकार के जो रेरा भी होता है जिसके तहट जो है पर्मीशन लेना पड़ती है अगर हम कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं या कहीं पर कॉलोनी अगर करती है तो रेरा से अप्रूल लेता है ठीक है अब यहां पर किस जो है कंसर में पूछा गया था कोश्चन अगर होता तो हम पर्फेक्ट जवाब इसका दे सकते थे ठीक है अधर्वाइस रेरा इसका होता चलिए आगे अगर हम बढ़ते हैं अगले प्रेशन के तरफ तो आ केंद्रे सरकार को सोपते हैं इसके अलावा जो समविधानिक आयोग होते हैं वो अपनी रिपोर्ट रास्टरपती को सोपते हैं ठीक है तो यह कुछ बैसिक सी बात थी अगले प्रेशन के तरफ बढ़ते हैं तो क्वेशन आया है कि धन विधेक जो है भारत के विधान के कि सनुचेद में वर्णित मिलता है तो यह समविधान 110 में धन विधेक के बारे में प्रावधान किया गया है प्रत्वी का विभाजन हुआ इसकी शुरुवात इस प्रकास से कोई क्वेशन था तो यह क्वेशन भी पूरा नहीं मिल पाया है हो सकता है यहाँ पर ठ्योरी पू को देखो आयोग से तीन कोईशन पूचे गए दो कोईशन हमको दीगे कोईशन अभी आने वाला है मतलब जैसे की पेपर सेट करने वाला मुझे हमें लग रहा है कि पेसी की त्यारी कर रहा है क्योंकि वहां पर आयोग काफी इंपोर्टेंट होते हैं चलिए यह मजाक की ब अगला प्रेशन पूचा गया है कि उद्योग शुरू करने पर परियावरन सनक्षन अधिनयम के अलावा और किस अधिनयम का पालन करना होता है तो यह पालन करना होता वायू प्रदुशन नियंत्रन अधिनयम 1981 का अब करेंड की कोई पुस्तक पूचिती हो और उसके लेख प्रकासिक प्रशन आया था राश्टी बाल सनरक्षन आयोग से संबनी प्रशन पूचा गया था किस प्रकासि प्रशन था यह फिलाल नहीं पता लेकिन अगर हम राश्टी बाल सनरक्षन आयोग की बात करें तो इसकी स्थापना जो है पांच मार्च 2007 को हुई थी किसके तह इसकी इस्तापना कई थी गौर्मेंट ओफ इंडिया याने की केंदर सरकार ने और इसका जो प्रमुकुदेश यह बाल अधिकारों की सार्व भूमिकता और गेर उलंगनियता के लिए काम करना ठीक है आयोग के लिए 0 जो से मतलब 0-18 वर्ष्टक के बालकों पर ध्याण दिया जाता है और इसमें आयोग जो होता है इसकी संरुचना होती ही इन छे सदस्यों होता है अध्यक्ष जो है वो जाना माना प्रतिश्चित वक्ती होता है जिन्होंने बच्चों के कल्यान को बढ़ावा देने के लिए असाधरन कारी किया है और इन छे सदस्यों में से दो सदस्यों का कम से कब महिला होना जरूरी होता है इसके लावब इनके कहीं यह सदस्य अगर है तो तीन साल और साथ साल होता है सदस्य के लिए अपनी इत्याग पत्र केंद्र सरकार को देते हैं अपने रिपोर्ट जो है केंद्र सरकार को प्रसूत करते हैं आयूक के अध्यक्ष्यों सदस्यों के वेतन बत्ते और सेवा सरते भी कौन निधारित करता है तो केंदर सरकार निधारित करता है तो हमने आयोग के बारे में सारी बाते आपको कम समय में बता दी ठीके अगर आया होगा तो आप सबको पता होगा किस प्रकार से प्रशन आया होगा चलिए next question देखते हैं कि हाल ही में जारी नीती किस अधीनियम से सम्मन दीते इस प्रकार से एक प्रशन था यह प्रशन भी पूरा नहीं है तो जितने questions हमें मिल पाए memory base पर हमने यहाँ पर उसकी बात करी आईए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं विज्ञान के प्रमुक प्रशनों के बारे में पटवारी परिक्षा में विटामिन एक topic है जो चाया हुआ है और सबको questions भी इसके याद रह जाते हैं तो विज्ञान हम बात करें तो राइबो फ्लेविन किस विटामिन का नाम है तो विटामिन B2 पैलेगरा किस विटामिन की कमी से होता है B3 बेजली बल्ब के अंदर कौन सी गेस भड़ी होती है तो और्गन और ब्रोमीन का संकेत क्या है तो बी आर हर केमेस्टी में पैडिक टेबल में हर एक element जो है पहले capital letter में लिखा जाता अगर उसका दूसरा भी अलफा बेट्स होता तो उसको small में लिखा जाता है इसलिए बी अलुमिनियम और नाइट्रेट पर वैलेंसी एक होती है तो इधर कुछ नहीं जाएगा लेकिन अलुमिनियम की तीन वैलेंसी इसके अपान में चली आती है तो यह होता है अलुमिनियम नाइट्रेट का सूत्र आगे की questions की तरफ अगर हम बढ़े तो हवाई जहाज के पहियों में कौन सी गेस भरी होती है तो यह भरी होती है helium और नाइट्रोजन कोशिक विभाजन से प्रिशन पूछा गया है फेराडे के नियम से प्रिशन पूछा गया है और तसार्णी से प्रिशन पूछा गया है और मातरक से प्रिशन पूछा गया है कौन सा मातरक है ये भी नहीं पता विटामीन से एक और कुशन आया था शायर या फिर हो सकता है दो केंद्र की कोशिका से कुशन आया है न्यूटन के नियम से प्रेश्ण पूछा गया है चलिए आगे बढ़ते हैं अगर हम तो हम बात करते हैं कम्प्यूटर की तो कम्प्यूटर में जो है नंबर थोड़े छुप गए हैं तो कुश्चंस यह है पहला कोश्चन कि MS Excel को में इच सेल की सामगरी को एडिट करने के लिए कौन सी फंक्शन की का उप्योग करते हैं तो F2 का करते हैं दूसरा प्रेश्ण है कि वर्क्षीट पर कॉलमर रोग के इंटरसेक्शन को क्या कहते हैं सबको पता है सेल कहते हैं तीसरा है हाई स्पीड पर कौन सा इंटरनेट नेट्वक्किंग MS PowerPoint वगरे से प्रेश्ण पूछे गए और और भी कम्पीटर के कुछ जो कुछ टॉपिक है जो यहां पर नहीं दे रहे हैं उनसे प्रेश्ण आये हैं ठीके यह जितने बन यह एक साब से टॉपिक ही है बहुत सारी कुशन पूछे गए थे MS Word MS विलोम क्या है तो आई थिंक सबको पता है विलोम परियावचे अनेकार्थी शुद्ध वर्तनी तद्बह तस्वं संदी समास कारक वाचे शुद्ध शुद्ध लोकुक्ति मौहवरा पैराजंबल सभी से जो कुशन आ रहे हैं तो फ्रेंड्स ठीके तो सभी से कुशन आ र हमें वीडियो आपको कैसा लगा लाइक को शेयर करें और हम आपको बताना चाहेंगे कि आज के भी वीडियो में हमने मैंने मैट्स रेजनिंग और इंगलीश वाले पॉशन की बात नहीं की है तो आप बिलकुल अब बकाईदा इसको भी अच्छे से कर लीजेगा so have a nice day and thanks for watching